नमस्कार दोस्तों, ambey services चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। आज की जो हमारी वीडियो है वो एक कुछ अलग ही टाइप का ATM machine है जिसको milk atm machine बोलते हैं। हालांकि हमने इंडिकैश के बारे में बताया ही था, हिटैची वकरांगी ये सब ATM के बारे में बताया ही था, लेकिन कुछ जो कम इन्वेस्टमेंट करके अच्छा पैसा कमाना चाहते हैं उनके लिए आज हमने ये वीडियो बनाया हुआ है। और हम ये भी वीडियो में दिखाएंगे कि इनका दूध किस तरीके से milk atm की तरह किस तरीके से जो है आ, सेल आउट करते हैं, कैसे निकालते हैं मशीन के ज़रिए। और इस मशीन की खासियत ये होती है कि आपको जितना क्वांटिटी में दूध चाहिए होता है आप उतना आ, मीटर आ, के हिसाब से आप कीपैड पे यहाँ जो नंबर बने होते हैं उस पर नंबर डालिए और उस हिसाब से उतने रुपए का आप दूध ले लीजिए, या फिर आप जितना लीटर चाहते हैं उस लीटर के हिसाब से लीजिए, या फिर जितना पैसे चाहते हैं उतने पैसे का दूध वो ऑटोमेटिक देगा। तो आज की जो हमारी वीडियो है जिसमें कृपया हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हम इस तरीके से अलग-अलग हर तरीके का फ्रेंचाइजी टाइप का बिजनेस और मॉडल जो है आपके लिए लाते रहेंगे। और हमारी यही कोशिश रहेगी कि आप भी हमसे जुड़ करके नए-नए बिजनेस तरीकों को सीखें और बिजनेस करके कुछ ना कुछ कमाई करें। तो आ, बढ़ते हैं हम आगे दोस्तों। आ, जो आ, ये milk atm machine होता है ये बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट पे मिल जाता है आपको, और कम इन्वेस्टमेंट के प्लान में जो है आपका अच्छा इनकम आप कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात ये होती है कि दूध को हर किसी की ज़रूरत होती है, दूध हर कोई लेना चाहता है और इसकी कभी वैल्यू कम नहीं हो सकती। दिन पर दिन आने वाले समय में दूध बढ़ता जा रहा है और जो पैकेट वाले दूध होते हैं उनसे भी कहीं ज़्यादा आपका जो है ज़्यादा इसका डिमांड है इस सब दूधों का। तो जो पैकेट वाले होते हैं न जाने कितने दिन के हैं, लेकिन ये जो milk होता है वो एक fresh milk होता है, जिसमें हम आपको दिखाएंगे कि जैसे मैंने दुकान पर ये दूध लिया, आधा लीटर ही लिया, जिसका आपको मैं दिखा सकता हूँ वीडियो में। हालांकि मैं दुकान पर जा कर के वीडियो नहीं बना सकता था क्योंकि वहाँ पे काफ़ी भीड़ थी, तो मैंने वीडियो सिर्फ रिकॉर्ड कर लिया और आपको इसके ज़रिए दिखा रहा हूँ। तो जो मैंने आधा लीटर दूध लिया है वो आ, पैकेट में किस तरीके से लिया हुआ है, ये उनका दूध दे रहे हैं, इस तरीके से पैकिंग आ, करते हैं, ऐसा उनका दूध होता है और काफ़ी अच्छा दूध होता है। आप एक बार खाएंगे इनका दूध तो आपको भी आ, हमेशा आ, इनका ही दूध अच्छा लगेगा। जो मार्केट में पॉलीथीन वाले आते हैं वो न जाने कितने दिन के पैकेट होते हैं, तो बेहतर है कि आप जो है इस तरीके का दूध का ही इस्तेमाल करें। तो जो ये दूध है आ, जैसे कि आ, किस तरीके से आप जो है इसको कैसे मैंने आ, लिया, इस मशीन का वर्क क्या है उसके बारे में मैं बताऊंगा आपको। तो सबसे पहले आपको जाना है ATM machine पर, जहां आपको दूध लेना है, वहां पे जितना अमाउंट है आपका, आ, जितना मान लीजिए कि जैसे मुझे आ, लेना था उस टाइम, मैंने इनसे कहा था कि मुझे आधा लीटर दूध चाहिए, तो इन्होंने नंबर आ, जो मशीन थी, इस मशीन की खासियत ये भी है कि आप इसमें पैसा डाल करके, जैसे ATM machine में कार्ड डाल करके पैसा निकाल करके और आप चले जाते हैं, ऑटोमेटिक सारा चीज़ होता है। तो इस तरीके से इसमें ऐसा है इस मशीन में कि आप पैसा डालिए, जितना भी पैसा डालिए, सपोज दस का नोट डालिए, बीस का नोट डालिए, इसमें आ, सिक्का भी ऐड होता है, जो कॉइन्स होती हैं वो भी ऐड हो जाता है। तो मैंने जैसे कि आ, मुझे लेना था कि आ, कितना दूध मुझे चाहिए, तो इन्होंने पाँच पाँच सौ ग्राम जो है किया, यहाँ पर आधा लीटर दूध किया और आधा लीटर करने के बाद ये ऑटोमेटिक जो है हमारे मग में आ, आधा लीटर दूध आ जाएगा और इसको जो है पॉलीथीन में इन्होंने पैक करके हमें दे दिया। और भैया से मैंने पूछा कि अगर कभी दूध बच जाए तो इस दूध का क्या होता है, तो इन्होंने बताया कि आ, ये सब दूध जैसे बच जाता है तो ये कंपनी वापस ले जाती, आपके लोकल में ही वो डेयरी होती है। और ऐसा ATM लगाने के लिए इसलिए मैं कह रहा हूँ आपको कि अंदर आप देख सकते हैं ऐसा स्टोर होता है और इसमें दूध हमेशा फ्रेश रहता है, कभी दूध खराब नहीं होता है। और फ्रिज टाइप का ये सेक्शन होता है और बिजली से चलती है, ज़्यादा बिजली भी नहीं खाती है ये मशीन। तो दूध जो आ, हमारी जो मशीन की साइज़ है वो भी मैंने आपको दिखा दिया कि इस तरीके का साइज़ है, ज़्यादा जगह भी नहीं लेती है मशीन। और आधा लीटर जो मुझे दूध चाहिए वो उन्होंने मुझे पैक करके दे दिया है। अब जो जैसे सपोज that मान लीजिए कि आपके पास दूध सप्लाई कितनी है, वो आपकी क्या है, आ, इनकम क्या बनेगी वहाँ पे, उसके बारे में मैं बताऊंगा। थोड़ा सा मैं जल्दी में हूँ। दूसरी वीडियो में भी आप देखिए कि किस तरीके से दूध इन्होंने निकाला और उसके बारे में बताया कि बहुत ही fresh दूध होता है, किसी तरीके का कोई नुकसान नहीं होता और ओरिजिनल दूध होता है और कई पाउडर कहीं मिलावट आपको नहीं मिलेगा इस दूध का। तो इस दूध का खासियत है। और दूसरी बात कि ये ATM लगा करके आप कितना महीने का प्रॉफिट कर सकते हैं, क्या आपको इसमें लॉस हो सकता है, क्या लॉस नहीं हो सकता है। तो जो लॉस की आप बात कर रहे हैं, इसमें लॉस कुछ भी नहीं है। आ, कंपनी की गाड़ी होती है, जैसे सपोज that आपके उस एरिया में कितना सेल होगा दूध, उस हिसाब से जो है आ, आप वो दूध लेंगे। हालांकि मान लीजिए कि आपने दूध लिया जो है कि पाँच हज़ार रुपये का या दो हज़ार रुपये का या एक हज़ार रुपये जैसा सेल होगा, लेकिन एक मैं एवरेज बता रहा हूँ कि आप मान लीजिए सपोज that सौ लीटर की आपकी सेलिंग है, लगन वगन जो होती है, शादियाँ वादियाँ जो आती हैं, तो इसका सेल और ज़्यादा बढ़ जाता है और दूध भी महंगा बिकता है। तो यानी महंगा बिकने का मतलब कि आपकी प्रॉफिट भी जस्ट डबल हो जाती है वहाँ पर। तो जैसे कि सपोज दैट जो कंपनी आपके लोकल में होती है, हायर करती है, वो डेली टैंकर लेकर के आएगी और आपको जितना दूध का रिक्वायरमेंट होगा उतना दूध आपको देगी। इनकेस जो दूध आपका बच जाता है, शाम को आप उनको कॉल करना है, वो गाड़ी आएगी और पुराना दूध वापस लेके चली जाएगी। और इस मशीन में आ, फ्रिज के जैसा ए, आ, लगा होता है, जिससे कि आ, आपका दूध हमेशा ठंडा रहता है और कभी ख़राब नहीं होता और काफ़ी साफ रहता है। तो जैसे सपोज दैट अब मैं प्रॉफिट की ही बात कर लेता हूँ कि आपको किस तरीके का प्रॉफिट मिलेगा आ, ये ATM लगाने से। तो जैसे कि एक लीटर आपने दूध लिया कंपनी से, वो पैंतालीस रुपये के हिसाब से कंपनी ने दिया। हालांकि हर लीटर पे जो है पाँच रुपये जो है लीटर का फ़ायदा होता है। इनके मैं थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ा के बता रहा हूँ क्योंकि एक दो रुपये हो सकता है अभी अपने मार्केट में ये चार्ज कर सकते हैं। जैसी आपकी सेलिंग हो, अगर आपको लगता हो कि नहीं मेरा मार्केट अच्छा है तो आप एक दो रुपये बढ़ा भी सकते हैं और इसमें कंपनी आपसे कुछ भी नहीं कहेगी। तो जैसे एक लीटर दूध आपने लिया पैंतालीस रुपये के हिसाब से और उसको सेल किया बावन रुपये के हिसाब से, तो सात रुपये का पर लीटर पे आपका जो है प्रॉफिट होता है। अब जैसे कि आपका मान लीजिए डेली का सौ लीटर का आ, सेलिंग है, डेली बंदे जो है सौ लीटर ले रहे हैं दूध, तो आपका सौ लीटर बिकता है सात रुपये के हिसाब से देखेंगे तो एक दिन का सात सौ रुपये बनेगा। <coughs> और कंटिन्यू कंटिन्यू जो है आपका तीस दिन तक यही सौ लीटर सेलिंग होता है और सात सात रुपए के हिसाब से बचता है, यानी एक दिन सात रुपये, तो आप तीस दिन के हिसाब से सात तरीके इक्कीस हजार रुपये पर मंथ आप इनकम करते हैं। तो ये आ, सेलिंग का है। हो सकता है कि दो सौ लीटर भी आप बेचें, तीन सौ लीटर भी बेचें। लगन वगन में तो तीन सौ चार सौ लीटर कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। और दूध एक लीटर दो लीटर कोई बेचना दिन भर में, कोई भी दुकान बंदा वाला होता है तो दिन भर में कम से कम बीस लीटर तो आराम से बेच ही लेता है, कितना भी नया रहे। लेकिन जिसकी सेलिंग होने लगती है उसके यहाँ सौ दो सौ लीटर भी कम पड़ते हैं। और ये जो <coughs> milk atm machine है, आपको लेना हो तो इसको लेने के लिए एक कंपनी है जिससे आप सेल्स वो सेल करती है ये सब चीज़ें, आप उनसे ले करके और इसको फ्रेंचाइजी के तौर पे चला सकते हैं। अगर आपको लगे कि आ, मुझे अब ATM नहीं चाहिए milk atm, तो आप इसको वापस करके कुछ कंपनी आपका पैसा कटिंग करेगी और आपका पूरा पैसा जो है रिफंडेबल दे देगी। तो जो ये milk atm था जिसके बारे में मैंने आपको बताया, ये काफ़ी अच्छा प्रॉफिटेबल बिजनेस है लोगों के लिए और हर तरीके का ब्रांडिंग होता है। यहाँ पे आपका देख रहे होंगे कि नेचर चॉइस का ब्रांडिंग लगा हुआ है। यहाँ पे कई लोग का कान्हा डेयरी होता है, कई लोग का किस तरीके का डेयरी होता है, तो हर एक मतलब मशीन वही रहती है। आपके लोकल में जो दूध देने वाला होता है उनका अपना ब्रांड हो जाता है, जिनका एक टैंकर रहता है। तो ये बिजनेस का आप फ़ायदा उठाइए और दूध सेलिंग atm ऑटोमेटिक वाला मशीन लगाइए। हर जगह सात आठ atm लगा दीजिए जिसमें सेलिंग होती रहे। पर डे अपने आप लोग आएंगे, कैश उसमें पैसा फील्ड करेंगे। हालांकि ये सिर्फ जो है बैठ करके सेलिंग करने वाली मशीन है। कुछ मशीन ऐसी हैं जिसमें आप पैसा इनपुट करिए और वो मशीन काउंट कर लेती है कितना दूध देना है, इस तरीके से एग्जॉस्ट करती है। तो आज की जो हमारी वीडियो थी वो milk atm पर बनी हुई थी। कृपया हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर किया करें, क्योंकि हम और भी बहुत तरह की वीडियो, बहुत तरह की वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे, जिससे आप कुछ ना कुछ कि हर आदमी के लेवल का वो बिजनेस नहीं होता, बट कोई ना कोई ऐसा मैं बिजनेस आपको ज़रूर बता दूंगा जो आपको मैचिंग करेगा और आप उसको करेंगे ज़रूर। हालांकि milk atm वाला जिनको करना हो वो करेंगे, कुछ लोग नहीं करना चाहते होंगे, उनको बैठने के टाइम नहीं होगा या फिर जो भी हो, मिल्क का एरिया इशू हो, तो ऐसा चीज़ें हम आपका ज़रूर बताते रहेंगे। तो कृपया हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.